बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel Rabiya's best recipes. Friends, आज हम बनाएंगे चिकन फ्राई। जी हाँ, सीक्रेट चिकन फ्राई की रेसिपी है। आप वीडियो को फुल वॉच करें, कहीं से भी स्किप ना करें। बहुत ही टेस्टी, यमी और डिलीशियस रेसिपी है हमारी चिकन फ्राई की रेसिपी। आप एक बार ज़रूर इस तरीके से बनाएं, सबको बहुत पसंद आएगी। और ये बिल्कुल crispy, क्रंची और अंदर से एकदम जूसी बनकर रेडी होगी हमारी चिकन फ्राई। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो यहाँ पर हमने एक के जी चिकन ले लिया है। इसको हमने अच्छे से धो करके साफ़ करके रखा है। आप अपने मनपसंद के पीसेस ले सकते हैं, विदाउट बोन ले सकते हैं या फिर बोन के साथ ले सकते हैं। अब हम इसमें एक लेमन जूस ऐड करेंगे और दो टेबल स्पून हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़े से गरम मसाले हैं, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, नम और काला नमक हाफ टी स्पून और एक पिंच ऑरेंज फूड कलर हम ऐड कर देंगे। और अब हम ऐड करेंगे बेसन। बेसन हम चार टेबल स्पून ऐड करेंगे और कॉर्नफ्लोर हम ऐड करेंगे पाँच टेबल स्पून। आप थोड़ा ज़्यादा या कम रख सकते हैं। अगर आपको लगे कि कम है मसाला तो आप ज़रूर ऐड कर दें थोड़े मसाले और, या बेसन या कॉर्नफ्लोर और ऐड कर दें। और अपने हिसाब से ऐड करेंगे एक अंडा तोड़कर इसमें।
हम थोड़ा सा।
तो आप एक अंडा डालें या दो अंडा डालें, आपकी मर्ज़ी है। मैं यहाँ पर एक ही अंडा ऐड करूँगी तोड़कर। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखें। और मैं इसे अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे रखेंगे फ्रीज़र में पाँच से छः घंटे के लिए या कम से कम दो से तीन घंटे के लिए इसे ज़रूर फ्रीज़र में मैरिनेशन के लिए रखना है। तो यहाँ पर हमारा चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। तो तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे, इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक लीटर तेल ले लिया है, उसको अच्छे से गर्म कर लिया है। और अब हम उसमें चिकन को फ्राई करेंगे। चिकन को हम तीन से चार मिनट के लिए सिर्फ फ्राई करेंगे, उसके बाद हम चिकन को निकालते जाएंगे।
और सभी चिकन को हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे, यानी कि चिकन को हमें पूरा फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना है। चिकन को हम दोबारा से फ्राई करेंगे, तो हमें चिकन को पूरा फ्राई नहीं करना है। तो दो से तीन मिनट के लिए हम इसे फ्राई करेंगे, उसके बाद हम इसे तेल से निकालते जाएंगे। और सभी चिकन को जब हम एक बार फ्राई कर लेंगे तो उसके बाद फिर से हम तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद हम चिकन को दो मरतबा डालकर तेल में फ्राई करेंगे। दो बार हम तेल में डालकर इसे फ्राई करेंगे। यही इसका मेन सीक्रेट है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, पहले हम एक बार पूरे चिकन को हाफ फ्राई करेंगे, उसके बाद हम तेल को फिर से अच्छे से गर्म करेंगे। तेल हमारा ठंडा बिल्कुल भी ना हो। दोबारा से जब हम चिकन को फ्राई करेंगे तो तेल हमारा पूरी तरीके से गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पर तेल को हमने फिर से गर्म कर लिया है और फिर से अब हम चिकन के पीसेस को दोबारा से इसमें हम फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने पहली बार इसे फ्राई करके बाहर निकाल दिया था ऑयल से। अब हम इसे दोबारा से फ्राई करेंगे और इस तरीके से बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही crispy क्रंची और बिल्कुल अंदर से तो एकदम जूसी हमारे चिकन होंगे। तो चिकन फ्राई हमारी बहुत ही लाजवाब बनकर रेडी है। इस मेथड से आप बनाएं और काफ़ी देर तक ये crispy बनी रहेगी। और एक बात और कि आप इसे ढककर बिल्कुल भी ना रखें। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी बहुत ही ज़बरदस्त चिकन फ्राई की रेसिपी बनकर रेडी हो चुकी है। पसंद आई हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।